एक बार मेरे साथ आप एक बार उची आवाज में और बुलंदा आवाज में और साफ सूत्री आवाज में कहेंगे हैपी गुड मॉनिंग में हैपी गुड मॉनिंग सर ऐसा आपको लफज से अपच्छा लफज से और बड़े प्यार से आपको कहना है ये नहीं गुस्से में नहीं कहना है आपको बड़े प्यार से बड़े अच्छे शब्द का प्रियोग इस्तेमाल करना है आपको ये कहना है बड़े प्यार से जो इस्कूल के बच्चे जब इस्कूल में परवेश करते है तो बड़े प्यार से कहते है उसी तरह से हमको भी प्यार से कहना है अगर कोई इनसान अगर कोई मनुश्य किसी को नमस्कार करता है किसी को परनाम करता है तो भगवान उसको नेकिया देता है उसको पुन्ने देता है उसके पाप धुने लगते है क्यूंके नमस्कार और राम राम गुड मॉर्निंग ये जो भी है ये भगवान का दिवा हुआ एक तोफ़ा है एक दुसरे को रिस्टे करना हमारा सबसे बड़ा करतवे है इस करतवे को पालन करो और अपनी दुटी को इमानदारी वफादारी और जवाबदारी से अपने करतवे का पालन आपको हमेशा करना है अपनी दुटी के दौरान एक बार फिर मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं हर ट्रेनिंग में आपको बताता हूँ और हमेशा बताते रहूंगा क्यूंकि सिक्रूटी डिपार्मेंट को रिफ्रेश करना बहुत जरूरी है समय के अनुसार उनको रिफ्रेश करना है आता है सब लेकिन रिफ्रेश करना बहुत जरूरी है तो आपको एक बार फिर मैं कहना चाहता हूं के मैकदूत मार्कीट के जो भी अधीकारी है जो भी हपीसर है जो भी मालिक है जो भी सेट है तो आप उनको रिस्पेक करना कभी मत भूलो आप क्यूंकि आप मुख्य दौर पे रहते हो में गेट पे रहते हो वहाँ पर करो उसके बाद अंदर में कैबीन है कैबीन के पास रहते हो तो वहाँ पर करो जहां जहां आपको अधीकारी आपको मिलते है तो आप उनको करना है चाहे वो कस्टमर क्यूं नहों कस्टमर को भी हमको हैप्पी गुट मॉर्निंग समय के अनुसार कहना है उसके बाद जो वीजीटर आते हैं उनको भी कहना है जो भी हमारे मैकदूत मार्कीट के अंदर में गेट मुख्य दोवार फे अंदर परवेश करेगे तो हमको उनको रिस्पेक करना हमारा करतवे है सेक्रूटी डिपार्मेंट का बहुत बड़ा मौत वो है कि किसी भी अधीकारी को रिस्पेक करना ये उसका फर्ज है ये उसका करतवे है कभी मत भुलो हम अपने माबाप हमारे माता पीता ने हमारे बड़े भाई भेनों ने रिस्पेदारों ने हमको जो सिकाया है तो बस किसी तरह से हमारे मैगदूत मार्किट भी हमारा एक परिवार है यह हमारा परिवार है इस परिवार में बड़े-बड़े अधीकारी होपीसर बड़े-बड़े उमर दराज लोग है उनकी इज़त करना हमारा करतवे है हमारा फर्ज है यह फर्ज को कभी ना भूले इस सेंसा लगा के रखेगा, और सप्थीशू हमेशा पहन के रखेगा, इस बात का ध्यान रखे, हैरकटिंग और शेविंग हमेशा बर करार हमेशा बरकरार रखिना, इस कर्टवे को कभी न भुले। अपनी दूटी के दौरान,icherung अपने कर्टवे के दौरान सिक्रूटी गाड हमेशा हैर कटिंग पंद्रा दिन में एक बार करना है शेविंग हर रोज करना है जो मनुश्य हैर कटिंग और शेविंग बरकरार रखता है उसका फिजीकल फिटनिस हमेशा बरकरार रहता है इस बात का ध्यान रखे इस बात का ख्याल रखे हैर कटिंग छोटा छोटा रखना सायद के लिए बहुत अच्छी बात है शेविंग करना जिस्म के चहरे के लिए बहुत अच्छी बात है क्योंकि हमारा दूटी है पोलिस की दूटी है हमारी हम पोलीस का दूटी करते हैं, हम सिक्रूटी है, लेकिन पोलीस का कारिय करते हैं, करोडों अर्बों खर्बों की संपत्ती को सुरक्षा प्रधान करते हैं, इसलिए हमारा कर्तवे है कि हम अनुशासन और डीसी पिलीन में रहे कर हमारी जवाबदारी को अच्छी तरह से निभ है